Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं व्रत के लिए खाना, और व्रत के खाने में ना पूरी बनाने वाले हैं और ना ही हम हलवा बनाने वाले हैं। आज हम व्रत में बनाएंगे डोसा और उसके साथ चटनी भी। बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत आसान तरीका है। वीडियो को पूरा देखिए, पसंद है तो लाइक ज़रूर कर दे। तो डोसा बनाने के लिए हमें चाहिए सामा के चावल, और ये देखिए व्रत में खाए जाते हैं। इसके पुलाव बना सकते हैं, उपमा बना सकते हैं और इसके डोसा भी बना सकते हैं, इडली भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर सामा के जो चावल है मैंने एक कप लिया है, इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है और इसे मैंने ना तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इसे मिक्सी के जार में डाल देना है और मैंने पानी सही डाला है क्योंकि मैंने अच्छे से इसे क्लीन कर लिया है। इसी के साथ इसमें हम दो हरी मिर्ची डाल लेंगे। अगर आप सूखी लाल मिर्च खाते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दही। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच दही ली है, ज़्यादा खट्टी भी नहीं है और ज़्यादा फ्रेश भी दही नहीं है, नॉर्मल आपको दही ले लेना है यहाँ पर। अब इसे हम पीस लेंगे और देखिए पानी हमें पहले नहीं ऐड करना है, जितना चावल में पानी था मैंने उतना ही डाला है और ये अच्छा सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे और इसे मैंने बोल में डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे नमक और कुट्टू का आटा, तो जिसे हम फाफर भी बोलते हैं और कुट्टू का आटा भी बोलते हैं। मैंने आधा कप कुट्टू का आटा लिया है, आप चाहे तो सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे सेंधा नमक और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। देखिए हमें ज़रूरत लगेगी तो पानी ऐड करेंगे, नहीं तो इसे ऐसे ही हम फेंटेंगे। तो आपको अच्छी तरीके से इसे फेंट लेना है, एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। जो हमने आटा डाला है ना वो थोड़ा गांठें हो जाती है, उसमें गुठलियाँ हो जाएंगी, तो आपको उसे अच्छे से इसे फेंट लेना है। तो इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है और जैसे हम डोसा का बैटर बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से इसे अच्छी तरीके से फेंट लेना है। और पानी आपको ज़रूरत के अनुसार ऐड करना। मैंने यहाँ पे आधा कप पानी लिया है और डाल के अच्छी तरीके से फेंट लिया है, लेकिन अभी भी ये गाढ़ा है तो थोड़ा सा पानी डालें और इस, इस तरीके से हमें एक घोल बना के तैयार कर लेना है। तो ये तैयार हो गया है। अब हम इसे रखेंगे कम से कम रात भर के लिए या फिर छः से सात घंटे के लिए। तब तक हम चटनी बना के तैयार कर लेते हैं। तो चटनी के लिए हमें चाहिए हरी मिर्ची, सेकी हुई मूंगफली और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे दही एक छोटी चम्मच और सेंधा नमक डालेंगे। अगर आप व्रत में धनिया पत्ता खाते हैं तो इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी आप ले सकते हैं। और इसे डाल के थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और पीस लेंगे। थोड़ा सा इसमें खट्टा के लिए मैं क्या कर रही हूँ, नींबू डाल रही हूँ। बस मैंने एक नींबू का पतला सा स्लाइस लिया है, ज़्यादा हमें खट्टा नहीं करना है। दही भी लिया है तो ज़्यादा कुछ नहीं करना, थोड़ा पानी डालना है और चटनी को कर लेना है ग्राइंड।
तो ये हमारी चटनी भी तैयार हो गई है। और जो डोसे का बैटर है उसे आप चाहें तो छः से सात घंटे के लिए रख दें या फिर रात भर के लिए। हम इसे बिना इनो के बना रहे हैं, बिना सोडा के बना रहे हैं। व्रत में इनो सोडा मैं नहीं खाती इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको झटपट बनाना है तो आप क्या करें कि इसमें इनो या सोडा डाल के तुरंत बना सकते हैं। अब फिर आपको छः से सात घंटे रखने की ज़रूरत नहीं है और रात भर भी रखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इसे क्या किया था ना, सुबह छः से सात बजे से पीस के पीस करके मैंने रख दिया था और दोपहर में मैंने दो बजे तक इसे बना लिया था। तो मुझे ज़्यादा खट्टा नहीं पसंद, तो इसलिए मैंने इसे सुबह के लिए सुबह में ही कर लिया है। अगर आपको ज़्यादा खट्टा और ज़्यादा इसको थोड़ा सा फॉर्मेट करना है तो आप रात भर के लिए रख दीजिए। और इसे हमें बनाने के लिए तवे को कर लेना है गरम, उसके ऊपर घी लगाना है। ये डोसा मैं घी में बना रही हूँ। अगर आपको तेल खाते हैं तो आप तेल में बना लीजिए। और इसे थोड़ा सा पानी डाल के एक टिश्यू पेपर से इसे क्लीन कर लेंगे। जैसे हम दाल चावल का डोसा बनाते हैं ना, उसी तरीके से हमें यहाँ पर भी प्रोसेस फॉलो करना है। और देखिए इस तरीके से एक करछी डालेंगे और सेम उसी तरीके से हमें फैला लेना है। और साइड में थोड़ा सा हम इसमें घी डाल देंगे और इसे कम आंच पे पकने देंगे जब तक ये अच्छे से पीछे से क्रिस्पी ना हो जाए। एकदम जैसे हम डोसा बनाते हैं ना दाल चावल वाले, वो ये भी वैसा ही बनेगा। तो देखिए ये अच्छे से पक गया है। अब हम क्या करेंगे, इसे पलट लेंगे। तो साइड से पहले हम छुड़ा लेते हैं। और अगर आप एक दो पहला बनाएंगे तो थोड़ा सा ख़राब होगा, लेकिन आप दूसरा बनाएंगे ना परफेक्ट बन के तैयार होगा। पहला भी आपका अच्छा ही बनेगा, बस बैटर आप ज़्यादा पानी ना डालें, ज़्यादा पतला ना करें। ज़्यादा पतला होने से हमारा जो डोसा हम जब बनाएंगे तो चिपक जाएगा तवे में। तो ये देखिए एक डोसा बन के तैयार हो गया है, एकदम क्रिस्पी है, करारा है। थोड़ा सा और क्रिस्पी चाहिए तो आप थोड़ी देर और इसे तवे के ऊपर डाल के कम आंच पे छोड़ दें। इसी तरीके से हम दूसरा भी डोसा बना के तैयार कर लेते हैं। और जब भी आप बनाएं तो तवे को थोड़ा क्लीन कर ले, पानी और तेल से पोंछ ले अच्छी तरीके से। और ये हमारा डोसा बन के तैयार हो गया। और मैंने थोड़ा सा आलू और जीरा, सूखे वाले आलू जीरा बना लिए और वही सब्जी आलू और जीरे वाली सब्जी में थोड़ी पानी मिला के तरी वाली सब्जी बना ली है। और ये हमारी मूंगफली की चटनी भी तैयार है, एकदम क्रिस्पी करारा व्रत वाले डोसा बन के तैयार हो गया। साथ में
जीरा आलू भी है और एक तरी वाली सब्जी भी है। तो आप दही के साथ भी खा सकते हैं, चटनी के साथ भी खा सकते हैं। एक बार इस तरीके से अगर व्रत कर रहे हैं, ना भी व्रत करें तो इस तरीके से बना के देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.